आज 10 अप्राइल 2022 को IPL में सूपर संडे होने वाला है क्योंकि आज IPL में दो मुकाबले खेले जाने हैं यह दो मुकाबले किन किन टीमों का है और किस टीम का मैच कितने बज़े आरम होगा वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे लेकिन आज इससे पहले सबसे पॉइंटेवल में बहुत कुछ बदला हुआ आपको मिलेगा इस लेटेस्ट पॉइंट को आप गोर से देखिए इसमें आपको कोलकाता के टीम नमर वन दिखाई दे रही है वहीं गुजराट टैटन्स की टीम दूस्रे नमर पर दिखाई दे रही है तीसे नमर पर अब ब आज किया करती थी जो टीम IPL में सबसे अधीक खिताब जीती है आज उस टीम का ये हाल है कि वह टीम 9 में और 10 में अस्थान पर चली गई है दरसल अभी तक IPL का 14 संसकन खेला गया है लेकिन इन 14 संसकन में मुंबई और चन्नाई की टीम 9 संसकन जीतने में काम्याब हुई है मुंबई की टीम 5 संसकन वहें चन्नाई की टीम 4 संसकन जीती है लेकिन आज IPL के 15 में सीजन आते आते यह हाल मुंबई और चन्नाई का हो जाएगा कि वह पॉइंटेवल में करमसह 9 में और 10 में अस्थान पर चली जाएगी किसी ने नहीं सोचा था IPL के इतिहास में यह पहली बार हुआ है जब चन्नाई और मुंबई की टीम अपने शुरुवाती 4 मेंच हार कर पॉइंटेवल में 9 में और 10 में अस्थान पर चली गई है खेर अभी IPL का पूरा पिक्चर बांकी है इसलिए इन दोनों टीमों के बारे में अभी कोई भविस बानी करना उचित नहीं होगा इसलिए आईए हम बात करते हैं आज 10 अपरेल के मुकाबले की आज जिन जिन टीमों का मुकाबला है वो हैं कोलकता नाइट राइडर्स दिल्ली केप्टल राजस्थान रोयल्स और लखनाव सूपर जायंस की टीम आज का पहला मुकाबला दि तो वह अपना टॉप अस्थान खो सकती है आज का दूसरा मुकाबला साम 7 बजकर 30 मिनट पर आरब होगा और यह मुकाबला पॉइंट टेवल में 4 अस्थान की टीम लखनाव सूपर जायंस का है लखनाव सूपर जायंस की टीम आज साम 7 बजकर 30 मिनट पर इस पॉइंट ट राजस्थान की टीम राजस्थान रोयल से भीरेगी अगर यहां लखनाओ की टीम जीत जाती है तो वह पॉइंट टेवल में नम्मर वन बन जाएगी तो देखना है आज इन चारों में से कौन सिटी में जीती है IPL से सम्मदित सभी अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दो